बस्ती की रैली में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, पांचवें चरण के चुनाव के बाद विपक्ष पूरी तरह परास्त। हरियाणा के महेंद्रगढ़ में राहुल गांधी ने कहा, मोदी की सरकार जा रही है, इंडिया गठबंधन की सरकार आ रही है। छठे चरण के चुनाव से पहले कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश का दावा, कांग्रेस और इंडिया गठबंधन को स्पष्ट और निर्णायक जनादेश मिलेगा, सबसे बड़ी पार्टी का उम्मीदवार प्रधानमंत्री बनेगा। पश्चिम बंगाल के 24 परगना के कांति में बोले अमित शाह, कहा 5 चरण के बाद मोदी 310 सीट पार कर गए हैं, बंगाल में भी 30 सीट मिलेगी। यूपी के आजमगढ़ से समाजवादी पार्टी उम्मीदवार धर्मेंद्र यादव ने कहा, हमने उत्तर प्रदेश की 79 सीटें जीत ली हैं, सातवें चरण तक सभी 80 सीटें जीत लेंगे। बीजेपी ने पवन सिंह को पार्टी से निकाला, काराकाट से निर्दलीय उम्मीदवार हैं पवन सिंह, एनडीए के उपेंद्र कुशवाहा के खिलाफ लड़ रहे हैं चुनाव। हिमाचल में कंगना के खिलाफ चुनाव लड़ रहे विक्रमादित्य बोले, 4 जून के बाद कंगना मुंबई लौटकर कॉमेडी शो करेंगी। ओडिशा के 4 विधायकों को कारण बताओ नोटिस, बीजेडी से बीजेपी में शामिल होने पर कारण बताओ नोटिस जारी किया गया, 27 मई तक विधानसभा में देना होगा जवाब। Pune hit and run case में नाबालिग आरोपी की कोर्ट में पेशी हुई, पुणे के जेजेबी कोर्ट में पेशी हुई है। Pune hit and run case में नई जानकारी, संपत्ति विवाद में नाबालिग आरोपी के दादा ने छोटा राजन को दी थी सुपारी। Pune hit and run case में एक्शन, कोरेगांव पार्क में एक्शन, अवैध तरीके से बने पब को तोड़ा गया। डीएम ने पुणे के 2 पब को सीज करने का दिया आदेश, कोजी पब और मैरियट सूट ब्लैक पब बंद, हर होटल, पब और बार की तलाशी कराने का भी आदेश, नाबालिग को शराब परोसने की जांच का आदेश दिया गया। स्वाति मालीवाल ने सोशल मीडिया पर लिखा, आप नेताओं पर खिलाफ बोलने का दबाव, पर्सनल फोटो लीक करने की कोशिश। बीजेपी का केजरीवाल पर हमला, कहा केजरीवाल करते थे दिल्ली में चप्पे चप्पे पर सीसीटीवी लगाने का दावा, लेकिन सीएम हाउस का ही सीसीटीवी नहीं दे पाए। स्वाति मालीवाल बदसलूकी केस में विभव को जांच के बाद मुंबई से दिल्ली लेकर आई पुलिस, विभव के फोन डेटा की रिकवरी के लिए मुंबई गई थी पुलिस। मालीवाल बदसलूकी केस में केजरीवाल की चुप्पी पर एलजी ने उठाए सवाल, आप बोली उपराज्यपाल की चिट्ठी से साबित हुआ बीजेपी के लिए काम कर रही हैं मालीवाल। दिल्ली सरकार की जल मंत्री आतिशी का बीजेपी पर आरोप, केजरीवाल के खिलाफ नए नए षड्यंत्र रच रही है बीजेपी, दिल्ली के पानी को हरियाणा रोक रहा है। अहमदाबाद में गिरफ्तार 4 आईएसआईएस आतंकियों का कबूलनामा, भारत में हमले की थी साजिश, 4 में से 2 आतंकी 7 से 8 बार भारत आ चुके थे।
Delhi metro में सीएम केजरीवाल के लिए धमकी भरा मैसेज लिखने वाला शख्स गिरफ्तार। आरोपी का धमकी लिखते हुए सीसीटीवी आया सामने। हैदराबाद में एंटी करप्शन ब्यूरो का छापा, 3 करोड़ के सोने चांदी का सामान बरामद किया गया। सुप्रीम कोर्ट में हेमंत सोरेन की अंतरिम जमानत वाली याचिका खारिज। चुनाव प्रचार के लिए अंतरिम जमानत की मांग की गई थी। चारधाम यात्रा के नाम पर ऑनलाइन ठगी, देहरादून में फर्जी रजिस्ट्रेशन करवाने वाली ट्रैवल कंपनी पर मुकदमा। घाटकोपर होर्डिंग मामले में एक और मौत, मौत का आंकड़ा पहुंचा 17 तक। दिल्ली, यूपी समेत कई राज्यों में प्रचंड गर्मी का कहर। आईएमडी के मुताबिक अगले 5 दिनों तक गर्मी से राहत नहीं। सिंगापुर एयरलाइंस का प्लेन टर्बुलेंस में फंसा, एक यात्री की मौत, 30 घायल। झटके से 5 मिनट में 6000 फीट नीचे आया था विमान। युद्ध के मैदान से जो बड़ी खबर आ रही है, वॉर जोन में रूसी सेना का एक्शन देखने को मिल रहा है। हॉवित्जर से यूक्रेनी सैनिकों पर हमला किया गया है। हमले में 15 यूक्रेनी सैनिक घायल हो गए हैं, जानकारी मिल रही है। एक और बड़ी खबर, यूक्रेन की सीमा पर रूस ने न्यूक्लियर ड्रिल की है। पुतिन के आदेश पर परमाणु ड्रिल शुरू कर दी गई है। ड्रिल में इस्कंदर टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम को तैनात किया गया है। जवानों को न्यूक्लियर हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी जा रही है। एक और बड़ी खबर, रूस की पैसिफिक फ्लीट का एक्शन देखने को मिल रहा है। तनाव के बीच जंगी तैयारी का वीडियो सामने आया। समंदर में वॉर ड्रिल का सामने आया है ये वीडियो। एक और बड़ी खबर यूक्रेन के लुहांस्क से। यूक्रेन के लुहांस्क पर रूस ने विध्वंसक हमला किया। टॉस MLRS से गोलाबारी की गई है। 50 से ज्यादा यूक्रेनी सैनिकों की मौत हो गई है। एक और बड़ी खबर ईस्टर्न फ्रंटलाइन से। ईस्टर्न फ्रंटलाइन पर रूसी सेना का कहर देखने को मिल रहा है। रूसी सेना ने ड्रोन से किया हमला। हमले में कई यूक्रेनी सैन्य वाहन तबाह हो गए हैं। एक और बड़ी खबर युद्ध के मैदान से यह कि रूस की आर्टिलरी ब्रिगेड हमला कर रही है। यूक्रेन की नीपर ग्रुप फोर्सेस पर यह हमला किया गया। गोलाबारी में यूक्रेन के कई सैनिकों की मौत हो गई है। युद्ध के मैदान की एक और खबर गाजा से। हिजबुल्लाह लड़ाकों पर इजराइल ने बड़ा हमला किया है। तेल अवीव में मिलिट्री बेस पर हमला किया गया। आग की लपटों से घिरा पूरा बेस। गाजा पट्टी से एक और बड़ी खबर यह कि गाजा पट्टी में रात भर होती रही भीषण बमबारी। हमास के ठिकानों पर इजरायली डिफेंस फोर्स ने एयर स्ट्राइक की है। राफा में इजरायली डिफेंस फोर्स को कड़ी चुनौती दे रहा है हमास।
एक और बड़ी खबर आपको बता दें, यूक्रेन ने दागी है ब्रिमस्टोन मिसाइल। यूक्रेनी बमबारी से रूसी फोर्सेस में खलबली है। ब्रिमस्टोन मिसाइल की रेंज 20 किलोमीटर बताई जाती है और इसकी वजह से यूक्रेन में खलबली मची हुई है। यूक्रेनी बमबारी से रूसी फोर्सेस में खलबली मची हुई है। ब्रिमस्टोन मिसाइल का इस्तेमाल कर रहा है यूक्रेन। एक और बड़ी खबर यह कि डोनेस्क में रूस और यूक्रेन की आमने सामने की जंग जारी है। रूसी इन्फेंट्री के यूक्रेन पर विध्वंसक हमले देखने को मिल रहे हैं। आंद्रेवका में यूक्रेनी सुरक्षा दीवार पूरी तरह से ध्वस्त हो गई है। तो America के खिलाफ क्या शुरू हो गया है ऑपरेशन Cosmos, इससे जुड़ी क्या बड़ी खबर आ रही है आपको बता दें। America का रूस पर बड़ा आरोप, नए तरह का अंतरिक्ष हथियार विकसित करने का आरोप लगाया गया है रूस पर America द्वारा। Cosmos 2576 सैटेलाइट को एंटी सैटेलाइट हथियार बताया जा रहा है America द्वारा। तो America का कहना है कि एक नए तरीके का हथियार विकसित किया है रूस ने, Cosmos हथियार है ये। Cosmos 2576 सैटेलाइट को दरअसल एंटी सैटेलाइट हथियार बताया जा रहा है America द्वारा और America का कहना है कि इसका को विकसित कर लिया है रूस ने। रूसी राष्ट्रपति पुतिन America के खिलाफ नए नए हथियार लॉन्च करते रहते हैं। अब पुतिन अंतरिक्ष का एक हथियार लेकर आए हैं जो अंतरिक्ष में रूस के लिए युद्ध लड़ेगा। ये हथियार अंतरिक्ष में दुश्मन की सैटेलाइट पर नजर रखेगा और जरूरत पड़ने पर उसे पल भर में तबाह भी कर देगा। दरअसल रूस के सोयूज रॉकेट ने 16 मई को मॉस्को से लगभग 800 किलोमीटर उत्तर में स्थित प्लेतेत्स्क प्रक्षेपण स्थल से उड़ान भरी और पृथ्वी की निचली कक्षा में कम से कम 9 उपग्रहों को स्थापित किया, जिनमें Cosmos 2576 भी शामिल है। इस रॉकेट की उड़ान के बाद ही America ने रूस पर अंतरिक्ष में हथियारों की होड़ का आरोप लगाया। America ने इस मामले को संयुक्त राष्ट्र में भी उठाया। यूएन में अमेरिकी प्रतिनिधि रॉबर्ट वुड ने रूस के हाल ही में लॉन्च किए गए Cosmos 2576 रॉकेट को एंटी सैटेलाइट वेपन करार दिया। यह तब हुआ जब यूएन में रूस अंतरिक्ष में हथियार तैनाती के खिलाफ मसौदा लेकर आया था। और इसी से जुड़ी एक और बड़ी खबर यह कि अमेरिकी खुफिया सूत्रों ने दावा किया है Cosmos 2576 अंतरिक्ष में तबाही ला सकता है। पश्चिम के सैटेलाइट के लिए यह बड़ा खतरा है। रूस अपने हाथ में अंतरिक्ष का नियंत्रण लेना चाहता है और इसी वजह से उसने Cosmos 2576 को लॉन्च किया है। दरअसल America को यह लगता है कि Cosmos 2576 America के सैटेलाइट्स को निष्क्रिय कर सकता है, उन पर हमले कर सकता है। America का आरोप यह है कि दरअसल रूस अंतरिक्ष में हथियारों की होड़ शुरू कर रहा है और रूस ने जो नया सैटेलाइट लॉन्च किया है Cosmos 2576, वो दरअसल अंतरिक्ष में हथियारों की होड़ को बढ़ाएगा।
रूस की स्पेस वॉर को लेकर क्या तैयारी है, आइए ये आपको बताते हैं। Cosmos 2576 अंतरिक्ष में पुतिन का शूटर है। Cosmos 2576 काउंटर स्पेस हथियार है। रूसी सैटेलाइट ने अमेरिकी जासूसी उपग्रह का पीछा किया। अमेरिकी उपग्रह को ट्रैक किया गया। अमेरिकी खुफिया सूत्रों के मुताबिक रूस ने पहले ऐसा कभी नहीं किया था। पृथ्वी की निचली कक्षा में दुश्मन उपग्रह का मुआयना करने में सक्षम Cosmos 2576 जरूरत पड़ने पर सैटेलाइट को तबाह भी कर सकता है। ये इसको लेकर अलग अलग जानकारियां सामने आ रही हैं, लेकिन ये एक खतरनाक हथियार है। कई देशों की खुफिया रिपोर्ट इस बात की आशंका जता रही है कि अरब में 100 घंटे के बाद महायुद्ध का विस्फोट हो सकता है। इसकी वजह है ईरान के राष्ट्रपति रईसी की मौत के बाद ईरान का प्रतिशोध प्लान। ईरान की मस्जिदों पर शोक और प्रतिशोध के प्रतीक काले झंडे लगा दिए गए हैं। इसके साथ ही ईरान के कार्यवाहक राष्ट्रपति मुखबर की हॉटलाइन पर पुतिन से बात हुई है। इस बातचीत के बाद रूस में टैक्टिकल न्यूक्लियर ड्रिल शुरू हो चुकी है। माना जा रहा है कि ईरान अरब में यूएस खेमे के 7 देशों को एक साथ टारगेट बना सकता है।
اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة.
Kərbəla, Kərbəla və Kərbəla və Kərbəla
राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी और विदेश मंत्री अमीर अब्दुल्लाहियान की मौत के बाद ईरान शोक में डूबा है।
Kərbəla Əllər başda, əllər başda hamı amma necə qeytməz zilvajqu.
मौत की खबर आने से पहले जिन समर्थकों के हाथ दुआओं में उठे थे,
Salamullah o bala qız təllə çıxmaq həman gördülər Zeynəb belə qaçır.
अब उन्हीं समर्थकों के मन दर्द से भरे हैं
Dayanamadı dayan arzusuna yetirir.
और आंखें आंसुओं से।
Gedin balalarını başı üstünə gətirin.
یک پاسدار سبزه آفتاب خورده کرمانی ما رو از پشت دیوارهای بصره رسوند پشت دیوارهای بیت المقدس.
از دیشب تا صبح هی چک کردیم تا دم صبح دیگه داغون شد رو خوار کرد. مخصوصا توی این یک ماه دیدیم که نتیجه عزت ایشون چطور خوار شدن اسرائیل و آمریکا بود و ایران چطور عزیز شد.
Təllə çıxmaq həman gördülər Zeynəb belə qaçır.
Tehran में रईसी और अब्दुल्लाहियान की शव यात्रा निकाली जा रही है।
Arzusunə yetir.
समर्थक अपने नायकों को नम आंखों से अंतिम विदाई दे रहे हैं।
Gedim balalarını başı üstünə gətirib. Uca səs verin ya
Iran में शुक्रवार तक अलग अलग जगहों पर रईसी और अब्दुल्लाहियान की शव यात्रा निकाली जाएगी। प्रार्थना सभाएं होंगी।
باید از مسیرت.
शुक्रवार को मशाद में इमाम रेजा के मकबरे के पास दोनों को दफनाया जाएगा। इस बीच ईरान सरकार की कमान मोहम्मद मुखबर को सौंप दी गई है। उपराष्ट्रपति रहे मोहम्मद मुखबर को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया है। उप विदेश मंत्री अली बाघेरी को कार्यवाहक विदेश मंत्री बना दिया गया है। 20 मई को कार्यवाहक राष्ट्रपति मोहम्मद मुखबर ने दिन भर सैन्य अधिकारियों और अलग अलग मंत्रियों से बात की। इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक ईरान रईसी के प्लेन क्रैश के प्रतिशोध की तैयारी में है। ईरान के प्रतिशोध की तैयारी का सबूत है ईरानी मस्जिदों के गुंबद पर काला झंडा फहराया जाना। अब शुक्रवार को रईसी का शव इमाम रेजा के मकबरे के पास पहुंचेगा। उस दिन वहां भी काला झंडा फहराया जाएगा और उसी दिन रईसी का अंतिम संस्कार कर ईरानी प्रतिशोध की शुरुआत हो सकती है। ईरान सरकार ने क्रैश पर कोई आधिकारिक बयान देकर इसे साजिश नहीं माना है, लेकिन खुफिया रिपोर्ट है कि ईरान इसके लिए इजराइल को जिम्मेदार मान रहा है और वो इजराइल पर कोई बड़ा एक्शन ले सकता है। इजराइल पर एक्शन लेने के लिए ईरान का हौसला इसलिए भी बढ़ गया है क्योंकि मुखबर को पुतिन का साथ मिल गया है।
और इस वक्त की बड़ी खबर, अरब में तनाव के बीच ब्रिटेन से आई बड़ी खबर। ड्रोन किलर लेजर बनाने में कामयाब रहा है ब्रिटेन। 1 किलोमीटर दूर से कई ड्रोन मार गिराने में सक्षम है ये ड्रोन किलर लेजर बीम। अब यूक्रेन में बड़ा खेल होगा इसके जरिए। ब्रिटेन को बहुत बड़ी सफलता मिल गई है। ड्रैगन फायर लेजर बनाने में कामयाब रहा है ब्रिटेन। ड्रोन को 1 किलोमीटर दूर मार गिराने में सक्षम है ये लेजर बीम। एक साथ कई अटैक ड्रोन को नष्ट कर देगा। 10 पैसे प्रति शॉट में ही ड्रोन को नष्ट किया जा सकेगा। हेलीकॉप्टर को भी मार गिराने की क्षमता है इस लेजर बीम में। किलर ड्रोन लेजर दरअसल है क्या?
जल, थल और नभ में ये कारगर है। डिटेक्ट, ट्रैक और डिस्ट्रॉय सिस्टम है ये, यानी डिटेक्ट भी कर सकता है, ट्रैक भी कर सकता है और फिर डिस्ट्रॉय कर सकता है। सभी मिलिट्री व्हीकल पर लगाया जा सकता है। इसका इस्तेमाल कहाँ होगा ये भी आपको बता देते हैं। इसमें यूक्रेन में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके टारगेट पर रूस और ईरान के ड्रोन हो सकते हैं। इजराइल में इसका इस्तेमाल हो सकता है, यानी इजराइल इसका इस्तेमाल करेगा। ईरान, हमास और हिजबुल्लाह के ड्रोन निशाने पर हो सकते हैं। लेकिन बड़ी खबर क्या आ रही है युद्ध के मैदान से वो भी बता दें। अमेरिकी विदेश मंत्री ने विवादित बयान दिया है। रईसी पर एंटनी ब्लिंकन ने विवादित बयान दिया है। रईसी की मौत से ईरानी लोगों का भला ही हुआ है, कहा है एंटनी ब्लिंकन ने। रिपब्लिकन सेनेटर ने एंटनी से सवाल पूछा था और इसका जवाब देते हुए एंटनी ब्लिंकन ने एक बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि रईसी की मौत से ईरानी लोगों का भला ही हुआ होगा। ईरान के राष्ट्रपति की मौत के बाद ये एक विवादित बयान जो दिया गया।
See, your State Department put out a statement sending condolences for his death. Mr. Secretary, is the world better today now that Raisi is dead?
Given the horrible acts that he engaged in, both as a judge and as president, to the extent he can no longer engage in them, yes, the Iranian people are probably better off.
You didn't say that in your statement, did you?
I believe that we did. And certainly our spokesperson.
Today, the United Nations is flying their flag at half staff to mourn the death. Would you agree that it is utterly disgraceful for the United Nations to be mourning the deaths of the butcher of Tehran?
We're certainly not mourning his death. As I said, we expressed as we do.
Would you agree it's disgraceful for the UN to be?
I'll look at what they've done. We certainly would not do that.
America और ईरान के रिश्ते खटास भरे रहे हैं। बाइडेन प्रशासन में ईरान को दुश्मन देश की कैटेगरी में डाला गया है। America मध्य पूर्व में ईरान को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है। ये इसलिए हुआ क्योंकि ईरान के सुप्रीम कमांडर खामेनेई ने America के प्रस्तावों को सिरे से खारिज कर दिया। रईसी की मौत के बाद ईरान की सियासत में बड़े बदलाव हो सकते हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि अब आयतुल्लाह खामेनेई की गद्दी किसे सौंपी जाएगी।
इस हेलीकॉप्टर क्रैश के साथ ही ईरान दुविधा, अनिश्चितताओं और कई सवालों में भी उलझ गया है।
सबसे बड़ी उलझन में हैं ईरान के सबसे बड़े लीडर अयातुल्लाह खामनेई। खामनेई के सामने सबसे बड़ा सवाल है, अगला राष्ट्रपति कौन होगा? देश की सत्ता कैसे चलेगी? अपना वारिस वो किसे बनाए? सुप्रीम लीडर कौन बनेगा? इब्राहिम रईसी सिर्फ ईरान के राष्ट्रपति नहीं थे, बल्कि कट्टरपंथ की राह से ईरान को जोड़े रखने वाले ऐसे नेता भी थे जिन्हें सुप्रीम लीडर खामनेई अपना पद देना चाहते थे। रईसी का भविष्य करीब करीब तय हो चुका था। उनके नेतृत्व में ही ईरान के बेहतर कल की कल्पना की जा रही थी। लेकिन इन मलबों के साथ ही सुप्रीम लीडर खामनेई की योजनाएं, उनकी उम्मीदें भी बिखर चुकी हैं।
مواردی بزرگ همون اهمیت که مرحله اول در مرحله اول.
इस दौर में ईरान में रईसी की मौत से सिर्फ राष्ट्रपति पद ही खाली नहीं हुआ है, खामनेई भी अपना पद छोड़ने का इरादा कर चुके हैं। उनकी उम्र 85 साल हो चुकी है। अब इन दोनों टॉप पदों के लिए नए चेहरे की तलाश की जा रही है। सबसे पहले राष्ट्रपति पद को लेकर चल रही अटकलों के बारे में आपको बताते हैं। राष्ट्रपति पद की रेस में दो अहम नाम हैं, अहमदीनेजाद, मोहम्मद मुखबर। ईरान में अब राष्ट्रपति चुनाव कराने का ऐलान किया जा चुका है। तैयारियां शुरू हो गई हैं और इस रेस में कई और नए नाम जुड़ सकते हैं। 28 जून को राष्ट्रपति का चुनाव होगा। ईरान में गार्डियन काउंसिल चुनाव कराती है। सुप्रीम लीडर की देखरेख में पैनल तैयार होता है। पैनल में 6 इस्लामिक जज और 6 वरिष्ठ मौलवी रहते हैं। राष्ट्रपति का चुनाव वही जीतता है जिसके सिर पर सुप्रीम लीडर का हाथ होता है या जो सुप्रीम लीडर के भरोसे के काबिल होता है। अब सवाल है कि सुप्रीम लीडर खामनेई इस दौर में किस नेता पर सबसे अधिक भरोसा करेंगे। दावा है कि अहमदीनेजाद अगले राष्ट्रपति हो सकते हैं। अहमदीनेजाद 2005 से 2013 तक राष्ट्रपति रह चुके हैं। इजराइल विरोधी नीतियों के लिए अलग पहचान है। अहमदीनेजाद का अनुभव सुप्रीम लीडर खामनेई के लिए काम आ सकता है कि इसी रेस में ईरान के मौजूदा उपराष्ट्रपति मोखबर का नाम टॉप पर है।
लेकिन जांच में मदद से America ने इनकार कर दिया है ईरान की। ईरान ने जांच में America से मदद मांगी थी। रईसी हेलीकॉप्टर क्रैश की जांच शुरू हो गई है, लेकिन America ने किसी भी तरह की मदद करने से साफ तौर पर इनकार कर दिया है। रईसी की मौत हेलीकॉप्टर क्रैश में हुई और उसको लेकर ये चर्चा हो रही थी कि अब America से भी मदद मांगी जाए। हालांकि रूस और चीन मदद करने का भरोसा दे चुका है, लेकिन America ने साफ तौर पर किसी भी तरह की जांच में मदद करने से इनकार कर दिया।
और आइए अब समझते हैं कि अरब के वो 7 देश कौन से हैं जो रडार पर हैं। तेहरान, मॉस्को के साथ साथ गठबंधन का एटमी रण क्या है दरअसल देखिए तो ये कौन कौन से देश हैं जो तेहरान और मॉस्को के साथ साथ गठबंधन के एटमी रण की वजह से टारगेट पर हैं। सऊदी अरब, इसके अलावा UAE, Qatar, Oman, Bahrain, Jordan और इजराइल, ये सभी America के साथ सहयोग कर रहे हैं और इस वजह से ये निशाने पर हैं। ईरान का खेमा कौन कौन से देशों का है वो भी देख लीजिए। ईरान के साथ है यमन, सीरिया, इराक और लेबनान। तो एक तरफ ईरान का खेमा है, दूसरी तरफ अमेरिकी खेमा है। अमेरिकी खेमे के देशों पर हमला संभव है। अगर अरब में जंग हुई तो कौन देश किधर होगा ये हमने आपको बताया। ईरान की अरब जंग में क्या परिणाम होगा ये भी जानना जरूरी है। America और ईरान में अगर जंग होती है तो सऊदी अरब, रूस, यूएई, चीन, Qatar, Yemen, Oman, Syria, Bahrain, Iraq, Jordan, Lebanon, Israel और नॉर्थ कोरिया ये निशाने पर होंगे। तो परिणाम क्या होगा देखिए, ये वो तमाम देश हैं जो निशाने पर होंगे। मध्य पूर्व में ईरान इकलौता ऐसा देश है जो किसी भी वक्त परमाणु परीक्षण कर सकता है। ईरान एक हफ्ते के अंदर ही परमाणु हथियार तैयार कर सकता है। रईसी की मौत के बाद ईरान बचाव की मुद्रा में है। ईरान के सुप्रीम लीडर खामेनेई के आदेश के बाद ईरान के 7 परमाणु सेंटर को एक्टिव कर दिया गया है।
ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी की मौत के बाद अरब में परमाणु विनाश का खौफ बढ़ गया है। रईसी की मौत के बाद अब ईरान किसी भी वक्त परमाणु परीक्षण कर सकता है। रक्षा जानकारों का मानना है कि रईसी की मौत के बाद ईरान की परमाणु बम बनाने की अपनी जिद न सिर्फ मजबूत हो गई है, बल्कि इसमें बहुत तेजी भी आ गई है। ईरान को रूस के साथ साथ चीन का भी साथ मिल गया है, लिहाजा अब वो बेखौफ होकर एटमी धमाका कर सकता है।
Iran के नए एटमी प्लान का खुलासा उस वक्त हुआ जब रईसी की मौत के बाद खमनई हुकूमत का विरोध करने वाले ईरानी गुट के उप प्रतिनिधि हुसैन आबेदिनी ने बड़ा बयान दिया। आबेदिनी ने कहा है कि सत्ता में बने रहने के लिए खामनेई कुछ भी करने को तैयार हैं। खामनेई अपनी तानाशाही बनाए रखने के लिए बहुत आक्रामक नीति अपनाएंगे। ईरान अब परमाणु हथियार हासिल करने के लिए पहले से कहीं ज्यादा कोशिश करेगा। खामनेई हुकूमत के विरोधी गुट ने जो कुछ कहा है वो यूं ही नहीं है।
शक है कि हेलीकॉप्टर क्रैश और रईसी की मौत के पीछे इजराइल और अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसियों की साजिश है।
रईसी की मौत ने खामेनेई को अरब में परमाणु विस्फोट करने का मौका दे दिया है।
रईसी की मौत को आधार बनाकर ईरान परमाणु हथियारों का परीक्षण कर सकता है। रूस और चीन जैसे देश ईरान को एटमी शक्ति बनाने के लिए मजबूत कवच दे सकते हैं। इसके बाद अरब में कभी ना खत्म होने वाली जंग शुरू हो सकती है। रूस ने ईरान को समर्थन देना शुरू भी कर दिया है। पश्चिमी देश ईरानी परमाणु कार्यक्रम के विरोधी है, लिहाजा रूस ने पश्चिमी देशों को मिटाने की धमकी देनी शुरू कर दी। पुतिन के राइट हैंड और रूसी सिक्योरिटी काउंसिल के डिप्टी चीफ दिमित्री मेदवेदेव ने पश्चिमी देशों को चेतावनी देते हुए कहा है कि America और ब्रिटेन जैसे पश्चिमी देश रूस के वैध टारगेट हैं। मेदवेदेव ने इस तरह पश्चिमी देशों को मिटाने की वार्निंग जारी कर दी। माना जा रहा है कि मेदवेदेव ने यह बयान ईरान के समर्थन में दिया है। रईसी की मौत के बाद उपराष्ट्रपति मोहम्मद मोखबर को अंतरिम राष्ट्रपति बनाया गया है। मोहम्मद मोखबर भी परमाणु परीक्षण के बाद पश्चिमी देशों के खिलाफ जंग छेड़ने के समर्थक रहे। ऐसे में माना जा रहा है कि ईरान बहुत जल्द एटमी धमाका करने वाला है।
इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, यूक्रेन की जेलों में बंद कैदियों की सेना में भर्ती हो रही है। 3000 से अधिक कैदियों की सेना में भर्ती होगी। यूक्रेन की जस्टिस मिनिस्टर ओलेना ने बड़ा ऐलान किया है। कैदियों को युद्ध लड़ने के लिए परोल मिलेगी। यूक्रेन और रूस के बीच जंग पिछले 27 महीने से जारी है। यूक्रेन ने मजबूती के साथ रूस का सामना किया है, लेकिन पिछले कुछ दिनों में रूस ने यूक्रेन पर हमला तेज कर दिया है। रूस पर उसी अंदाज में काउंटर अटैक करने के लिए यूक्रेन में सैनिकों की भर्ती।
भारी कमी हो गई है। लिहाजा यूक्रेन की सरकार ने जेल में बंद कैदियों को युद्ध में लड़ने के लिए तैयार कर रही है। इस खबर की पुष्टि खुद यूक्रेन की deputy justice minister Olena Vysotska ने की है। रूसी सैनिकों से लड़ेंगे यूक्रेनी कैदी। अब यूक्रेन में सैनिकों की कमी सबसे बड़ी समस्या है। एक और बड़ी बात यह कि सैनिकों की कमी से जूझ रहे यूक्रेन में लाया गया है नया कानून। यूक्रेनी राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने नए कानून पर दस्तखत कर दिए हैं। नए कानून से सेना में शामिल होने के लिए इच्छुक कैदियों को पैरोल मिल जाएगी। इस कानून से यूक्रेन को 20,000 नए सैनिक मिलने की उम्मीद है। गंभीर मामलों में बंद अपराधियों को छूट नहीं मिलेगी। नए कानून में सेना में भर्ती की उम्र 27 से घटाकर 25 कर दी गई है। इससे पहले जब रूस की निजी मिलिशिया वैगनर ग्रुप ने कैदियों की भर्ती की थी, तब पश्चिमी देशों के साथ यूक्रेन ने भी रूस का खूब मजाक उड़ाया था। अब जब यूक्रेन में सैनिकों की कमी हुई है, तब यूक्रेन भी वही करने जा रहा है। पिछले एक हफ्ते में यूक्रेन का रूस पर पलटवार बढ़ गया है। यूक्रेन रूस के ऑयल रिफाइनरी पर ताबड़तोड़ हमले कर रहा है। यूक्रेन रूस की अब तक 10 ऑयल रिफाइनरी पर हमला कर चुका है। इसके अलावा यूक्रेन ड्रोन के जरिए भी रूस के शहरों को टारगेट कर रहा है। अब सवाल यह है कि क्या यूक्रेन ने रूस के खिलाफ अपनी युद्ध नीति बदल दी है।
बीते 7 दिनों से क्रीमिया दहल रहा है। सेवेस्तोपोल समेत क्रीमिया के कई रूसी ठिकानों पर यूक्रेन लगातार हमले कर रहा है। बीती रात यूक्रेन ने क्रीमिया के सेवेस्तोपोल से लेकर यूक्रेन के कब्जे वाले यूक्रेनी इलाकों तक बारूदी विनाश बरसाया है। ये तस्वीरें रूस के कब्जे वाले लुहांस्क क्षेत्र से आई हैं। यूक्रेन ने लुहांस्क पर मिसाइल हमला किया और इस हमले में रूसी गृह मंत्रालय का कैंप ऑफिस नष्ट हो गया। जलती हुई इमारत की तस्वीरें लेने से कुछ देर पहले ही इस पर यूक्रेन की स्कैल्प मिसाइल गिरी और रिपोर्ट है कि इस हमले में रूस के कई कर्मचारी भी मारे गए। लुहांस्क के लोगों ने अलग अलग जगहों से इस हमले की तस्वीरें बनाई। यूक्रेन के मिसाइल हमले के बाद घंटों तक ये इमारत जलती रही। आग थोड़ी शांत होने के बाद मौके पर पहुंचे लोगों ने जो वीडियो शूट किए उनमें पूरी इमारत खंडहर नजर आ रही है। यूक्रेन ने फ्रांस से मिली स्कैल्प मिसाइल से लुहांस्क पर हमला किया। मौके पर पड़ा स्कैल्प मिसाइल का टुकड़ा भी नजर आ रहा है। लुहांस्क गवर्नर के मुताबिक नुकसान का जायजा लिया जा रहा है।
यूक्रेन ने लुहांस्क पर एक साथ दो मिसाइल हमले किए। हालांकि रूस ने पहला मिसाइल हमला नाकाम कर दिया। यह यूक्रेन का पहला स्कैल्प मिसाइल हमला है जिसे रूसी एयर डिफेंस ने हवा में ही नाकाम कर दिया। क्रूज मिसाइल को इंटरसेप्ट करना मुश्किल होता है, लेकिन रूसी एयर डिफेंस ने पहली मिसाइल को ट्रेस करके सटीक हमला किया और गिरा दिया।
और इस वक्त की बड़ी खबर Pune hit and run case से जुड़ी हुई। Pune hit and run.